हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल टॉक्स फॉर you में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Jharkhand e Kalyan post matric scholarship के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या आपके पास Eligibility होनी चाहिए, कौन-कौन से Documents होना चाहिए, कितना इनकम होना चाहिए। इसके अलावा हम ये भी बात करेंगे कि कब तक आप एकेडमिक सेशन 2024 से 25 के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और सबसे आखिर में हम ये बात करेंगे कि जो स्टूडेंट इस साल इंटर में या फिर यूजी पीजी में एडमिशन लिए हैं उनको उनके कॉलेज से या फिर इंटर कॉलेज से कब तक बोनाफाइड मिलेगा। तो अगर आप ये सभी चीज़ें जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो स्टूडेंट्स हमारे चैनल पर नए हैं और इस तरह का हेल्पफुल वीडियो, इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और साथ में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Telegram ग्रुप का लिंक दिया गया है, उसको भी जरूर ज्वाइन कर लेना। दोनों ही आपके फ्यूचर में काफ़ी हेल्पफुल होगा, ठीक है। तो अब चलिए दोस्तों हम यहाँ पे बात करते हैं कि अगर आप Jharkhand e-Kalyan Scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या Eligibility होंगी, क्या यहाँ पे Documents चाहिए होंगे, कितना इनकम चाहिए होगा और कब तक आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ये बात करेंगे दोस्तों कि Eligibility इसके लिए क्या-क्या चाहिए होती है। तो Eligibility में सबसे पहले ये देखा जाता है कि अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो उसके लिए आपको झारखंड के निवासी होना चाहिए। अगर आप झारखंड के रहने वाले नहीं हो तो फिर आप ये फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद अगर हम बात करें और भी Eligibility की, तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि अगर आप ये फॉर्म भरना चाहते हैं तो कौन-कौन से कैटेगरी के स्टूडेंट्स फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि अगर आप एससी हो, एसटी हो, ओबीसी 1 या फिर 2 से हो तभी आप जा करके ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप जनरल से हो तो ये फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा Eligibility में और बात करूँ तो इसमें मैं बात कर रहा हूँ पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप का, तो इसलिए अगर आप एलेवेंथ में हो तो अप्लाई कर सकते हो, ट्वेल्थ में हो अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप किसी भी डिप्लोमा कोर्स या फिर आईटीआई, पॉलिटेक्निक वगैरह कोई भी कोर्स कर रहे हो, इसके अलावा यूजी पीजी में तो होता ही है, तो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो आपको समझ में आ गया होगा कि अगर आप Jharkhand e-Kalyan post matric scholarship के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए क्या-क्या Eligibility होनी चाहिए। अब इसके बाद हम ये बात करेंगे कि कितना इनकम होना चाहिए, ठीक है। अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो मैक्सिमम आपके फैमिली का Annual Income कितना होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए अगर आप एससी या फिर एसटी कैटेगरी से आते हैं तो उसके लिए फैमिली Annual Income होना चाहिए 2.5 लाख, ठीक है। 2.5 लाख से अगर ज़्यादा है तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे, लेकिन अगर इससे कम है तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर मैं बात करूँ ओबीसी के स्टूडेंट्स के लिए तो उनका 1.5 लाख है, ठीक है। अगर 1.5 लाख से नीचे है तो आप अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म, अगर उससे ऊपर है तो आप नहीं अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, किसी भी कास्ट से हो। इतना इनकम मैक्सिमम होना चाहिए या फिर इससे कम होना चाहिए, ठीक है। तो I hope आपको ये भी चीज़ समझ में आ गया होगा कि आपका फैमिली Annual Income कितना होना चाहिए ताकि आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे अब बात करेंगे कि अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन कौन सा Documents चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट नंबर पे आपका कलर पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट में क्या होता है कि उसमें वैलिडिटी होता है, सिक्स मंथ का होता है, तो वो भी होना चाहिए। मतलब कि अगर आप अभी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे देखिएगा दिया हो रहा था वैलिडिटी की कब तक उस इनकम सर्टिफिकेट का वैलिड है, ठीक है, तो वो चीज़ देख लीजिएगा। तो ये तीनों हो गया। उसके बाद स्कूल या फिर कॉलेज के द्वारा दिया गया बोनाफाइड होना चाहिए। बोनाफाइड क्या होता है, एक तरह से फी स्ट्रक्चर ही होता है जो कि आपको कॉलेज देता है, तो इसके लिए आपको ज़्यादा सोचने घबराने की जरूरत नहीं है, ईजिली आपको कॉलेज से मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपका जो है प्रीवियस ईयर का मार्कशीट होना चाहिए। अगर मान लीजिए आप अगर अभी ट्वेल्थ में हैं तो एलेवेंथ का मार्कशीट होना चाहिए। अगर आप एलेवेंथ में हैं और फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो टेंथ का मार्कशीट होना चाहिए। अगर आप यूजी में हैं तो ट्वेल्थ का होना चाहिए। इस तरह से अगर आप पीजी में हैं तो सिक्स सेमेस्टर यूजी का चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से जो है आपको यहाँ पे मार्कशीट चाहिए होता है। तो अगर इन शॉर्ट में मैं बताऊँ कि आपको कौन कौन सा Documents चाहिए होगा अपलोड करने के लिए, तो सबसे पहले तो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, फिर आपको ये तीन सर्टिफिकेट चाहिए होंगे, कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट और रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट। इसके अलावा Bonafide Certificate जो आपको कॉलेज के द्वारा मिलेगा और जो यहाँ पे मार्कशीट चाहिए होगा जो कि प्रीवियस ईयर का होना चाहिए, ठीक है। तो इतना चीज़ जो है आपको अपलोड करने के लिए Documents चाहिए होगा। इसके अलावा दोस्तों अगर यहाँ पे मैं बात करूँ कि अब जो है फॉर्म अप्लाई करने का Last Date कब तक है और कब तक आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, तो मैं आप सभी को बता दूं कि इसके लिए आपके पास काफ़ी सारा टाइम है। मतलब कि अगर मैं इसके Last Date के बारे में बात करूँ तो 20 मार्च 2025 है, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ आपके पास अभी काफ़ी सारा टाइम है, तो इसलिए ज़्यादा सोचने घबराने की ज़रूरत नहीं है। सही समय पर कॉलेज आपको Bonafide Certificate दे देगा, फिर आप इजीली जो है वेबसाइट में जा करके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और जब फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ पे बोनाफाइड दिया जाएगा तो मैं आपको जो है वीडियो बना करके बता दूंगा कि फॉर्म अप्लाई कैसे करना है, सभी सारा चीज़ प्रोसेस जो कुछ भी होगा सभी चीज़ें मैं आपको उस समय बता दूंगा। लेकिन अभी I hope इतना चीज़ जो है आपका क्लियर हो गया होगा। अब इसके बाद दोस्तों आपके मन में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि कब तक आपको कॉलेज के द्वारा Bonafide Certificate दिया जाएगा, मतलब कि जो इस साल इंटर में या फिर यूजी में या फिर पीजी में हालांकि अभी एडमिशन चल ही रहा है, तो जब आपका एडमिशन हो जाएगा, हो चुका है और जिनका, तो उनको कॉलेज के द्वारा Bonafide Certificate कब दिया जाएगा। तो देखिए मैं आपको इसके लिए कोई एग्जैक्ट डेट नहीं बता पाऊंगा, क्योंकि पहले क्या होता था कि जब eKalyan डेट अनाउंस करता था इसके लिए तो एक लिमिट डेट देता था। ऐसा नहीं कि भाई एक साल का समय दे दिया, ऐसा नहीं होता था, महीना दो महीना का समय देता था। तो क्या होता था कि कॉलेज जो है इस समय में ही Bonafide Certificate रिलीज करते थे, अपने स्टूडेंट्स को देते थे। लेकिन इस बार क्या है कि ज़्यादा समय आपको दे दिया है, तो कॉलेज भी यहाँ पे निश्चिंत है कि वो उनके पास बहुत समय है, तो इसलिए हो सकता है कि कॉलेज Bonafide Certificate देने में और ज़्यादा समय, मतलब ज़्यादा नहीं फिर भी थोड़ा सा समय और लगा है, ठीक है।
और बाकी मैं आपको जैसे कि बताया कि एग्जैक्ट डेट क्या होगा वो मुझे भी नहीं मालूम, तो इसलिए थोड़ा सा आपको पैसेंस रखना है। बाकी आपको जो है बोनाफाइड मिल ही जाएगा सही समय पर, आपको बिल्कुल भी इसके लिए सोचने घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो उम्मीद है सभी चीज़ें आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर इससे रिलेटेड कुछ भी या फिर और किसी चीज़ से रिलेटेड कुछ भी क्वेरीज हो, कुछ भी doubts हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर के जरूर कमेंट्स करना। और फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टा आईडी भी मेरा दिया हुआ है, तो वहाँ पर भी आकर के पूछ सकते हो। जो भी आपका क्वेरीज होगा कोशिश करूँगा उसको सॉल्व करने का। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही, और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।